क्यों इस अभिनेत्री ने पब्लिसिटी पाने के लिए सारी हदें पार कर दी? हिंदी सिनेमा की एक हसीन अदाकारा जिसने अपनी खूबसूरती और कातिल अदाओं से सभी को दीवाना बना दिया। लेकिन क्या आप जानते हैं, इन्हें मॉडलिंग जगत की एक बड़ी कंट्रोवर्सी की जन्मदात्री कहा जाता है। क्या आपको पता है, कभी यह रैंप वॉक करते हुए ड्रेस फट जाने से बेपर्दा हुई तो कभी पब्लिक के बीच में इन्हें किसी ने थप्पड़ जड़ दिया। इन्होंने चार बॉयफ्रेंड को डेट किया, पांचवें से मंगनी की और फिर खुद से बारह साल छोटे बॉयफ्रेंड से शादी की। कौन है यह अदाकारा जानेंगे आज की वीडियो में। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं मॉडल और एक्ट्रेस गौहर खान की। गौहर का जन्म 23 अगस्त उन्नीस सौ तिरासी को महाराष्ट्र के पुणे में हुआ था। कॉलेज पूरा करने के बाद उन्होंने मॉडलिंग असाइनमेंट करना शुरू कर दिया था। फिर 2002 में फेमिना मिस इंडिया में हिस्सा लिया, जहां यह चौथे नंबर पर रही। उसके बाद इंटरनेशनल प्रतियोगिता में भारत की तरफ से उन्होंने हिस्सा लिया। 2004 में इन्हें ऑन Film में आइटम नंबर करने का मौका मिला। यह गाना इतना हिट हुआ कि गौहर भी मशहूर हो गई। इसके बाद साल 2009 में इन्होंने dance reality show Jhalak Dikhla Jaa season three में पार्टिसिपेट किया और सेकंड पोजीशन हासिल की। इसी साल इन्हें यशराज की फिल्म रॉकेट सिंह में पहली बार एक्टिंग करने का मौका मिला। इसके बाद 2010 में once upon a time in Mumbai में इन्होंने एक आइटम नंबर किया। 2011 में इन्हें एक एक्शन थ्रिलर फिल्म गेम में देखा गया। इसके बाद गौहर खान ने रोमांटिक ड्रामा फिल्म इश्कजादे में चांद बीबी का किरदार निभाया, जिसे लोगों ने पसंद किया। 2013 में जहां उनकी एक ब्लैक ड्रेस ने खूबसूरतियां बटोरी, वहीं बिग बॉस सीजन सेवन में भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया। बिग बॉस जर्नी के दौरान गौहर सबसे ज्यादा नॉटी और ग्लैमरस कंटेस्टेंट बनकर उभरी और सलमान के साथ उनकी नोक झोंक की वजह से यह सुर्खियों में रही। वही टीवी एक्टर कुशाल टंडन के साथ उनकी नजदीकियां भी बढ़ी और आखिर में इनकी ड्रामेबाजी के बाद बिग बॉस की ट्रॉफी उनके नाम हो गई। इसके बाद इन्होंने कुशाल टंडन के साथ 2014 में खतरों के खिलाड़ी में पार्टिसिपेट किया। इसके बाद उन्होंने एक और रियलिटी शो टिकट तो बॉलीवुड में एक एडवाइजर के रूप में काम किया और 2014 में सिंगिंग शो में एंकरिंग भी की। एक तरफ गौहर फिल्मों में भी नजर आ रही थी और दूसरी तरफ मॉडलिंग के असाइनमेंट भी कर रही थी। इसी बीच फिल्म फीवर में गौहर लीड रोल करती नजर आई, जहां उनकी एक्टिंग को पसंद किया गया। अगर उनकी कंट्रोवर्सी की बात करें तो सिंगिंग शो में एंकरिंग के दौरान मोहम्मद अकील मलिक नाम के एक शख्स ने इन्हें सबके सामने थप्पड़ जड़ दिया था। उसका कहना था कि गौहर मुस्लिम है और इस तरह के छोटे कपड़े उन्हें नहीं पहनना चाहिए। जब पुलिस ने उसे आदमी को पकड़ा तो उसने बताया कि यह एक पब्लिसिटी स्टंट था और गौहर खुद उसे थप्पड़ मारने के लिए कहा था। एक और कंट्रोवर्सी उनके रैंप वॉक से जुड़ी है, जहां पर रैंप पर चलते हुए उनकी ड्रेस फट गई थी, जहां उन्होंने किसी की मदद लेने के बजाय हाथ से ही फटी हुई ड्रेस को पड़कर रैंप वॉक किया और कहा जाता है कि उसके बाद से मॉडलिंग की दुनिया में पब्लिसिटी पाने का यह एक नया ट्रेंड चल गया था। गौहर को हमेशा ही लाइमलाइट में बने रहने के लिए और पब्लिसिटी पाने के लिए इस तरह के स्टंट करते देखा गया है। गौहर का नाम कई लोगों के साथ जोड़ा गया, जिनमें डायरेक्टर प्रोड्यूसर साजिद खान, निहार पंड्या, साहिल परिजादा, कुशाल टंडन शामिल है। लेकिन फिर गौहर में इन सभी को पीछे छोड़ते हुए म्यूजिक डायरेक्टर स्माइल दरबार के बेटे जैद दरबार से शादी कर ली, जो इनसे 12 साल छोटे हैं। आज इन दोनों का एक बेटा हो चुका है और गौहर अपनी शादीशुदा जिंदगी में व्यस्त है।